student's mathematical expression को हम continue रखते हैं यह आप देख रहें कि मारे पास जो mathematical equation आ गया यहां पर वो है i is equal to c v0, c capacitance है v0 इसकी maximum voltage है और delta जो है वो हमें apply कर रहे हैं इस पर चुंकि यह change हो रहा है, vary कर रहा है अगर आप इस equation को देखें, इस term को, इस पूरी equation के इस term को देखें, इसको आप simply mathematical operation से simplify कर सकते हैं और यह remember भी होगा आपको के यह actually हमारे पास किसके equal है, यह पूरा term, यह equal है omega cos cos of omega t के, यह इसके equally पूरा term तो इसकी जगह हम यह वाला लिख सकते हैं, तो हमारे पास जो equation है, वो किस तरह बन जाएगा, equation electrical current का, वो बन जाएगा I is equal to omega cv0 cos of omega t, यह हमारे पास equation बन गया, omega cv0 cos of omega t अब अगर आप देखें, अगर electric current की value हम maximum देखें, maximum value कब होगी? जब आपके पास इसकी value omega v0 c आजाएगी, जब यह value आजाएगी तो उसको maximum लेते हैं, क्यों maximum लेते हैं? चुंकि जब cosine की value है आपके पास, अगर वो 1 आ रही है, यहानि cos omega t, इसकी value अगर 1 आ रही है कहीं पर, वो आपको maximum electric current की value देगा, maximum. शीलिए अगर इसकी जगा आप 1 put कर ले, इस equation को हम किस तरह पर लिख सकते हैं? अगर इसकी value of 1 put कर ले, इस equation यूँ बन जाएगा, I is equal to omega cv0, चुंकि इस cos omega t की जगा 1 आ जाएगा, यह हमारे पास आ जाएगा, maximum current और उसको हम I0 से show करते हैं, I0. तो इसलिए यह जो term है, यह वाला, यह actually maximum current को show कर रहा है, यह maximum current है, इसकी जगा हम I0 लिख सकते हैं, यह आजाएगा, electric current is equal to I0, इसकी जगा I0 आजाएगा, और cause of omega t जो है, अपनी जगा पर हम लिख सकते हैं, यानि just हमने उस equation को simplify कर लिया, उस equation को हमने क्या किया, simplify कर लिया यह हमारा पास electric current की value आ गई, और इसी तरह आप cause omega t को simplify कर सकते हैं, इसको as an identity लिख सकते हैं, cause omega t जो है, यह equation just हम interchange करते रहते हैं, बाकि यह equivalent equations है, तो इसको mu भी लिख सकते हैं, sine of omega t plus 90 degree, अगर आप sine omega t plus 90 degree इसको open कर ले, expand कर ले, आपके पास result है, यह यह बन जाएगा, इसलिए अगर आप इसको in terms of sine लिखना चाहते हैं, फिर इस equation को आप यह लिख सकते हैं, in terms of sine, यह बन जाएगा, i0, i0, और इसकी जगह आजाएगा, sine, sine of omega t plus 90 degrees, यह हमारे पास equation आजाएगा, in terms of sine function, in terms of sine of angle, so equation आगया, और इस चीज़ को हमने detail के साथ पढ़ा, कि जो actually phase difference है दोनों के दरमयान, वो कितना है, यह आई, और यह तो just हमने mathematical expression निकाला, i और v के दरमयान, जो phase difference है, वो है πाई बाई 2, पाई बाई 2, इसका हमने vector representation भी पढ़ा, यह इनके दरमयान phase difference है, और यही भी हमने देखा, कि यह actually सिर्फ और सिर्फ हमारे पास एक capacitive circuit है, इसमें सिर्फ हमने capacitor add किया हुआ है, अगर आप इसके साथ कोई और component add करते हैं, तो फिर इसकी जो value है, phase difference की वो change हो जाएगी, यह complete description था हमारे पास, कि DC से जब हम charge करते हैं, capacitor को तब क्या होता है, और जब हम AC की circuit में उसको connect कर लेते हैं, add कर लेते हैं, तब क्या होता है?